सभी को मैं Sudha Goswami एक बार पुनः अपने चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं एक नया वीडियो लेके आई हूँ आप सबके लिए और ये वीडियो है मिशन प्रेरणा। मिशन प्रेरणा क्या है, मिशन प्रेरणा किसके द्वारा लागू की गई, ये कब प्रदेश में लागू किया गया, इसकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो जैसा कि आप सब अगर शिक्षक हैं तो मिशन प्रेरणा से सभी भली भांति परिचित होंगे कि मिशन प्रेरणा की वजह से हमारे विद्यालयों में एक क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ है और ये हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी की बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है और हमारे एसपीडी सर का इसमें बहुत बड़ा योगदान है। वो एक आंदोलन के रूप में इस मिशन प्रेरणा को लेके चल रहे हैं, श्री विजय किरण आनंद जी। तो चलिए हमें, हम शिक्षकों को मिशन प्रेरणा के विषय में सब कुछ जानकारी होना बहुत आवश्यक है। मिशन प्रेरणा है क्या, ये क्यों लाई गई है, ये इसका लक्ष्य क्या है और ये कब तक पूरा कर लेना है, आइए जानते हैं। तो देखिए, मिशन प्रेरणा एक परिचय, सब पढ़ें सब पढ़ें सब बढ़ें। तो आइए जानते हैं कि भाई मिशन प्रेरणा है क्या। वैसे सबको अच्छे से पता ही होगा, लेकिन अगर इसको हम लिख के अपने विद्यालय में कहीं एक कोने में चिपका दें तो ये स्मरण हमें हमेशा से ही रहेगा। बच्चों का भविष्य उनकी बुनियादी शिक्षा पर निर्भर करता है। इसी उद्देश्य को ध्यान में रख करके उत्तर प्रदेश सरकार के मुख्य उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय श्री योगी आदित्यनाथ जी ने सितंबर चार सितंबर 2019 को मिशन प्रेरणा की शुरुआत की। तो मिशन प्रेरणा की शुरुआत चार दिसंबर 2019 को हुई। मिशन प्रेरणा का उद्देश्य प्रदेश के 75 जिलों के एक लाख उनसठ हजार स्कूलों में शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाकर एक करोड़ अस्सी लाख बच्चों को बुनियादी शिक्षा से जोड़ना है। इसका लक्ष्य बहुत बड़ा है। जो हमारे एक करोड़ अस्सी लाख बच्चे हैं उनकी बुनियादी शिक्षा से वो कैसे जुड़ पाएँ, यही इस मिशन प्रेरणा का लक्ष्य है। कक्षा शिक्षण को बेहतर बनाने हेतु बुनियादी शिक्षा उपचारात्मक शिक्षा से उनको जोड़ना है। आधारशिला, ध्यानाकर्षण, शिक्षण संग्रह जैसी हस्त पुस्तिकाओं के माध्यम से पाँच लाख पिछहत्तर हजार शिक्षकों को प्रशिक्षित किया जा रहा है। ये हमें मॉड्यूल दिए गए हैं और इसमें शिक्षण की नई नई विधियाँ बहुत ही रोचक तरीके से हमें बताई गई हैं। प्रेरणा लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। कक्षा एक से लेकर कक्षा पाँच तक भाषा और गणित में प्रेरणा लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं, जिसमें हम पिछले कई वीडियो में चर्चा कर चुके हैं।
प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षा की विकास दर को जानने के लिए प्रेरणा तालिका द्वारा हर तीन महीने में बच्चों की पढ़ाई का मूल्यांकन परीक्षा के माध्यम से किया जा रहा है। तीन महीने में हमारे विद्यालयों में परीक्षा भी कराई जा रही है। परिषदीय विद्यालयों में लर्निंग आउटकम को बढ़ाने और स्कूलों की निगरानी हेतु जिलों के हर ब्लॉक में हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विषय के पाँच एकेडमिक रिसोर्स पर्सन, जिनको हम एआरपी कहते हैं, उनकी बड़ी फौज बनाई जा रही है। ये हमारी एआरपी साक्षी शिक्षक ही हैं जो इन विषयों के लिए इनका चयन किया गया है। एआरपी की टीम हर माह प्रदेश के एक लाख पचास हज़ार स्कूलों का निरीक्षण कर रही है। जो हमारी एआरपी की टीम है, वो हर माह प्रदेश के एक लाख पचास हज़ार स्कूलों का निरीक्षण कर रही है। इस मिशन के तहत शिक्षक शिक्षिकाओं को निष्ठा प्रशिक्षण और दीक्षा ऐप पर चार हज़ार से अधिक डिजिटल ट्रेनिंग वीडियो भी हम लोगों के लिए जारी किए गए हैं। ब्लॉक के प्रत्येक न्याय पंचायत में पाँच शिक्षक संकुल बनाए गए हैं। ये आप सबको अच्छे से भली भांति पता होगा कि हमारे बीच के ही जो कुछ शिक्षक हैं, उनको न्याय पंचायत स्तर पर शिक्षक संकुल बनाया गया है। स्कूलों के भौतिक वातावरण में सुधार हेतु ऑपरेशन कायाकल्प किया जा रहा है। तो ये है एक संक्षिप्त परिचय कि मिशन प्रेरणा क्या है और इसका आ, किस लिए इस, इस मिशन को चलाया जा रहा है। स्कूलों में बुनियादी शिक्षा को मजबूत करने के लिए, उसके भौतिक वातावरण को सुंदर बनाने के लिए इस योजना को चलाया जा रहा है और इससे प्रेरक प्रदेश, उत्तर प्रदेश प्रेरक प्रदेश बनने की ओर अग्रसर है। तो एक बार आप पुनः देख लीजिए। तो ये था आज का मेरा वीडियो। उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा और बस बहुत बहुत धन्यवाद।